नमस्ते, मेरा नाम है मुकेश। आज अपन बात करेंगे डॉक्टर विशाल से टैटू रिमूवल के बारे में कि डिफेंस में जाने के लिए कोई भी मिलिट्री या कुछ भी एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए टैटू रिमूवल सर्जरी ठीक है या लेज़र टैटू रिमूवल ठीक है। नमस्ते सर।
नमस्ते मुकेश। किसी भी पुलिस एग्ज़ाम या मिलिट्री डिफेंस वगैरह के एग्ज़ाम के पहले अक्सर लड़के टैटू रिमूव करवाने आते हैं, क्योंकि कुछ एग्ज़ाम्स ऐसे हैं जहाँ पे टैटू अलाउड नहीं है। अब उसके लिए टैटू रिमूवल सर्जरी ठीक है, मतलब सर्जरी से काट के हम टैटू को हटाएं या लेज़र के माध्यम से टैटू को हल्का कर लें, दोनों में से कौन सा सही रहेगा, ये सवाल सबसे कॉमनली पूछा जाता है। अगर सिलेक्शन की प्रक्रिया बहुत नज़दीक है, कुछ ही महीने हैं उसमें, तो सर्जरी के अलावा तो कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है, क्योंकि लेज़र के माध्यम से टैटू को लाइट करने में कम से कम एक साल लगता है। अगर हम बहुत ज़्यादा एनर्जी यूज़ करके टैटू को लाइट करने की कोशिश करेंगे तो टैटू तो चला जाएगा, लेकिन उसके पीछे वैसा ही सफ़ेद निशान छोड़ देगा, तो वो भी टैटू जैसा ही दिखाई देता है और उसके लिए भी पॉइंट मिल सकता है। लेकिन सर्जरी में भी प्रॉब्लम है। सर्जरी में प्रॉब्लम यह है कि हम जब काट के निकालेंगे तो टाँका आएगा, निशान बनेगा टैटू हटाने का, वो भी चिंता का विषय हो सकता है। हो सकता है लगे कि उस कारण भी और पॉइंट दे सकते हैं, मगर यूजुअली ऐसा नहीं होता। स्कार्स के लिए पॉइंट नहीं देते हैं, टैटू के लिए हंड्रेड परसेंट दे देते हैं। लेज़र में दूसरी प्रॉब्लम ये होती है कि लेज़र पूरी तरह से टैटू को लाइट नहीं कर पाता। अब इन एग्जाम्स के लिए टैटू नहीं होना चाहिए, ना पूरा बना हुआ ना लाइट बना हुआ। अगर वो लाइट भी हो जाएगा, हल्का भी पड़ जाएगा और फिर भी थोड़ा बहुत दिख रहा है तो भी पॉइंट मिल जाएगा। ऐसी स्थिति में उसको फिर भी काट के निकालना पड़ेगा। तो जब भी इस तरह एग्जाम्स के लिए मेरे पास बच्चे आते हैं तो पहली प्रायोरिटी यही रहती है कि हम सर्जरी के माध्यम से उस टैटू को हटा दें। अब सर्जरी भी कौन सी होगी वो इस पर निर्भर करता है कि टैटू कितना बड़ा है। अगर आसानी से हम काट के त्वचा को बंद कर सकते हैं, जैसे अगर यहाँ पे टैटू हो और पकड़ के बंद कर लें, या हाथ पे छोटा टैटू हो जहाँ पकड़ के बंद कर लें, तो उसको काट के निकाल लेते हैं। अगर काफ़ी बड़ा टैटू है तो उसे काट के नहीं निकाला जा सकता। उस स्थिति में स्किन ग्राफ्टिंग की मदद से त्वचा में से उस टैटू को छील के निकाला जाता है और फिर दूसरी जगह से चमड़ी लेके लगाई जाती है। मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी से नहीं कह सकता कि सभी तरह की सर्जरीज के बाद भी कोई पॉइंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये टाइम टाइम पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर टैटू है तो आप हंड्रेड परसेंट आउट हो।
और लेज़र पूरी तरह से टैटू को गायब नहीं करते। कई बार तो सिर्फ हल्का करने में भी 10 से 15 सेशन लग जाते हैं। जो पिगमेंट डाला था उस पर भी निर्भर करेगा, कितना बड़ा टैटू था उस पर भी निर्भर करेगा, त्वचा पे भी निर्भर करेगा। अगर त्वचा का रंग गहरा है तो बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी से लेज़र देके उसको लाइट नहीं कर सकते, वहाँ फिर पॉइंट बन जाएगा। छोटा टैटू है, सर्जरी करके आसानी से निकाला जा सकता है, तो फिर उचित यही है कि उसे काट के निकाल दें। क्विक सिंगल सेशन सॉल्यूशन है वो, स्कार का कोई पॉइंट नहीं बनता है।
Thank you sir. जैसा विशाल सर ने बताया कि टैटू कैसे कराना चाहिए, कैसे नहीं कराना चाहिए, और इस मामले में आपको कुछ भी पूछना हो, कोई भी क्वेरी हो, आप हमसे सीधा संपर्क करें।